बाइडेन प्रशासन ने चीन को दिया रूस के बारे में खुफिया चीन ने इसके साथ क्या किया, आप सोच भी नहीं पाओगे। बिना सेंसर किए चीन में आपका स्वागत है। मैं क्रिस चैपल हूँ। पिछले हफ़्ते रूस ने यूक्रेन पर हमला किया था। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन रूस के हमले से पहले हफ्तों से इस बारे में चेतावनी दे रहे थे। देखिए, कोई युद्ध नहीं चाहता। ठीक है, लगभग कोई भी युद्ध नहीं चाहता, लेकिन युद्ध को रोकने और रोकने के लिए बिडेन प्रशासन ने जो कुछ किया, वह मददगार से कम नहीं था। अर्थात चीनी कम्युनिस्ट पार्टी से मदद की भीख मांगना। न्यूयॉर्क टाइम्स से बात करने वाले अज्ञात अमेरिकी अधिकारियों के मुताबिक ऐसा है। तीन महीनों में बिडेन प्रशासन के वरिष्ठ अधिकारियों ने शीर्ष चीनी अधिकारियों के साथ आधा दर्जन तत्काल बैठकें की। उन बैठकों के दौरान अमेरिकियों ने यूक्रेन के आसपास रूस की सेना के निर्माण को दिखाते हुए खुफिया जानकारी प्रस्तुत की और चीन से रूस को आक्रमण न करने के लिए कहने के लिए कहा। तो ये कैसे निकला? मैं कहने जा रहा हूँ, ठीक नहीं? आप जानते हैं, हर किसी के लिए बेहतर होगा यदि अमेरिकी सरकार के अधिकारी सिर्फ़ चीन को बिना सेंसर किए देखें, क्योंकि मैं वर्षों से इस बारे में बात कर रहा हूँ कि कैसे चीनी नेता शी जिनपिंग और रूसी नेता व्लादिमीर पुतिन के बीच युगों युगों से एक ब्रोमांस रहा है। वे विश्व नेताओं के रूप में 38 बार मिल चुके हैं। बस वही कर रहे हैं जो भाई करते हैं, जैसे खेल देखना, पेनकेक्स बनाना और एक दूसरे के जेवर खरीद रहे हैं। आप इस तरह का ब्लिंग सिर्फ़ किसी पुराने दोस्त को नहीं देते, आप इसे एक सबसे अच्छे दोस्त को देते हैं। देखो, उन्होंने मैचिंग टाई भी पहनी थी। वास्तव में अपनी स्थिति को मज़बूत करते हुए शी और पुतिन ने अपना जन्मदिन भी एक साथ मनाया है। उस समय की तरह जब पुतिन ने शी को अपने सबसे अच्छे और अच्छे दोस्त से अपनी पसंदीदा रूसी आइसक्रीम दी, या वह समय जब शी ने कुछ सॉसेज काटा और बाली में अपने जन्मदिन की पार्टी के लिए पुतिन के साथ वोडका पिया। यह हैंगओवर सीक्वल है जिसे कोई नहीं चाहता था। तो चूँकि शी और पुतिन इतने करीब हैं, इसलिए अमेरिकी अधिकारियों ने क्या सोचा कि चीनी नेता पुतिन को यूक्रेन पर हमला करने से रोकने की कोशिश करेंगे? खैर, यह आंशिक रूप से था क्योंकि वे बहुत करीब हैं। अगर कोई विश्व नेता श्री पुतिन को यूक्रेन पर हमला करने के बारे में दो बार सोच सकता है, तो यह श्री शी थे, कुछ अमेरिकी अधिकारियों की सोच में था। यहाँ मैं कुछ अमेरिकी अधिकारियों की सोच की कल्पना करता हूँ। आप जानते हैं कि पुतिन को अपने देश के ऐतिहासिक हिस्से के रूप में देखे जाने वाले क्षेत्र को नहीं लेने के लिए कौन समझाएगा?
शी जिनपिंग, जो वर्तमान में क्षेत्र को अपने देश के ऐतिहासिक हिस्से के रूप में देखने की कोशिश कर रहे हैं, यह एक महान विचार की तरह लगता है जो निश्चित रूप से काम करेगा। तो चीनी अधिकारियों ने कैसे प्रतिक्रिया दी जब अमेरिकी अधिकारियों ने उन्हें यह बताने की कोशिश की कि रूस यूक्रेन पर आक्रमण करने जा रहा है? उन्होंने कहा कि उन्हें नहीं लगता था कि ऐसा होने वाला है। और फिर एक आश्चर्यजनक कदम में, जिसे सभी को आते हुए देखना चाहिए था, चीनी अधिकारियों ने रूस को बताया कि अमेरिका क्या कर रहा है। दिसंबर में एक राजनयिक आदान प्रदान के बाद अमेरिकी अधिकारियों को खुफिया जानकारी मिली कि बीजिंग ने मास्को के साथ जानकारी साझा की थी। रूसियों को बताया कि संयुक्त राज्य अमेरिका कला बोने की कोशिश कर रहा था और चीन रूसी योजनाओं और कार्यों को बाधित करने की कोशिश नहीं करेगा। दूसरे शब्दों में, अमेरिका ने चीन के साथ खुफिया जानकारी साझा की, जिसने फिर पलटकर उस खुफिया जानकारी को रूस के साथ साझा किया। मैं हैरान हूँ। तो संक्षेप में क्या हुआ? अमेरिकी अधिकारियों ने चीन से कहने की कोशिश की, अरे, आपका बीएफएफ कुछ बेवकूफ़ी करने वाला है, आपको उसे रोकने की कोशिश करनी चाहिए। फिर चीन ने पलटकर रूस से कहा, अरे, वह झटका अमेरिका तुम्हारी बात कर रहा है, चिंता मत करो भाई, हमें तुम्हारी पीठ मिल गई है। अमेरिकी अधिकारियों ने क्यों सोचा कि यह एक अच्छा विचार था? यह पिछले नवंबर में शी जिनपिंग के साथ बिडेन की बैठक से निकला। बैठक के बाद अमेरिकी अधिकारियों ने फैसला किया कि यूक्रेन के आसपास रूसी सेना के निर्माण ने सबसे तात्कालिक समस्या पेश की जिसे चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका एक साथ हल करने की कोशिश कर सकते हैं। यह चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के लक्ष्यों की एक बुनियादी गलत व्याख्या है। अगर पार्टी अमेरिका को कमज़ोर करने और उससे दूर होने का रास्ता देखती है, तो वह अमेरिका को कमज़ोर करने वाली है, जो उसने मदद से इनकार कर और फिर रूस को बताकर किया। और यह कुछ ऐसा है जो कम से कम कुछ अमेरिकी अधिकारियों को समझ में नहीं आता है। कुछ अधिकारियों ने सोचा कि वीडियो शिखर सम्मेलन के परिणाम ने संकेत दिया कि यूएस चीन संबंधों में सुधार की संभावना है। ठीक है, मैं इसे एक बार और पीछे के लोगों के लिए कहना चाहता हूँ। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी का मानना है कि अमेरिका उसका दुश्मन है। अमेरिका चीन संबंधों में सुधार नहीं होने वाला है। जब तक आप ये नहीं सोचते कि चीन को हमारे चेहरे के बजाय गुप्त रूप से अमेरिका को कमज़ोर करने के लिए वापस जाना एक सुधार है, जो ये नहीं है। अच्छी खबर यह है कि ऐसा लगता है कि कम से कम कुछ अमेरिकी अधिकारी चीन के बारे में कम भोले हैं। ऐसा लगता है कि यह संदेहास्पद अमेरिकी अधिकारी थे जिन्होंने इसे न्यूयॉर्क टाइम्स में लीक किया था। बोलते हुए, अमेरिकी अधिकारियों ने इस कहानी को पहली बार टाइम्स को क्यों लीक किया?
ब्रेक के बाद और अधिक वापसी पर स्वागत है। पिछले हफ़्ते न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक कहानी प्रकाशित की थी कि कैसे चीनी कम्युनिस्ट पार्टी द्वारा बिडेन प्रशासन की भूमिका निभाई गई। तो बिडेन प्रशासन के अधिकारियों ने उस कहानी को टाइम्स को क्यों लीक कर दिया? चीनी शासन को शर्मसार करने के लिए। अमेरिकी अधिकारी चीनी अधिकारियों के साथ काम करने के लिए एक वास्तविक प्रयास करने की कोशिश के रूप में सामने आते हैं, जो इसके बजाय उन्हें बर्खास्त और धोखा देते हैं। यह चीनी कम्युनिस्ट पार्टी को अविश्वसनीय बनाता है। और शी ने जवाब दिया कि रूस की वैध सुरक्षा चिंताओं, साथ ही सभी देशों की संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता का सम्मान किया जाना चाहिए। ध्यान दें कि चीन कभी नहीं कहता कि किस देश की क्षेत्रीय अखंडता है। क्या वे यूक्रेन या रूस के बारे में बात कर रहे हैं? और ऐसा इसलिए है क्योंकि चीनी शासन भी यूक्रेन में संभावित शांतिदूत के रूप में सामने आने की कोशिश कर रहा है। वहीं, यूक्रेन में रूस की कार्रवाई को आक्रमण करार देने से इनकार कर दिया। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी रूस का समर्थन करना चाहती है क्योंकि वह पश्चिम के खिलाफ लड़ रही है। यह कैसे अमेरिका और नाटो की गलती है? इस बारे में पुतिन की लाइन ठीक वही है जो चीनी कम्युनिस्ट पार्टी भी कह रही है। जबकि पुतिन नाटो से नफरत करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि इससे रूस को खतरा है। चीनी शासन भी नाटो से नफरत करता है। आंशिक रूप से नाटो द्वारा सर्बियाई युद्ध के दौरान चीनी दूतावास पर आकस्मिक बमबारी के कारण और इसलिए भी कि नाटो ने चीन को एक बढ़ता हुआ खतरा बताया है। दूसरी ओर, चीनी कम्युनिस्ट पार्टी रूस के यूक्रेन पर आक्रमण से झटका नहीं देना चाहती। यूक्रेन के साथ चीन के काफ़ी अच्छे संबंध हैं। यूक्रेन चीन की बेल्ट एंड रोड पहल का हिस्सा है और कई देशों में से एक जिसे यूरोप के लिए चीन का पुल कहा जाता है। यूक्रेन चीन को मक्का का सबसे बड़ा निर्यातक है और 2013 में वापस। चीन ने चीन के लिए भोजन उगाने के लिए अगले 50 वर्षों में यूक्रेन की 5 प्रतिशत भूमि को पट्टे पर देने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए। यूक्रेन में चीन के पास कई बेल्ट एंड रोड इंफ्रास्ट्रक्चर परियोजनाएँ भी हैं, जिसमें यूरेशियन रेलवे भी शामिल है, जो शायद अब यूक्रेन पर पुतिन के आक्रमण के कारण मर चुका है। कुछ विश्लेषकों ने कहा है कि चीनी शासन को रूस के आक्रमण का समर्थन करने में मुश्किल होगी क्योंकि उन्होंने यूक्रेन को एक संप्रभु देश के रूप में मान्यता दी है और चीन अमेरिका पर आरोप लगाता है कि जब भी वह तिब्बत या शिनजियांग या ताइवान के बारे में बात करता है तो वह चीन की संप्रभुता में हस्तक्षेप करता है। इसलिए ये चीन यूक्रेन की संप्रभुता में हस्तक्षेप करने के लिए रूस की निंदा नहीं करता है तो यह पाखंड होगा। लेकिन यह चीनी कम्युनिस्ट पार्टी की बुनियादी गलत व्याख्या है, पाखंड उनकी महाशक्ति है। इसके अलावा, और यह महत्वपूर्ण है, चीनी शासन इसे रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध के रूप में नहीं देखता है। वे इसे रूस और अमेरिका के बीच युद्ध के रूप में देखते हैं। इसलिए चीनी इंटरनेट रूस के आक्रमण की जय जयकार कर रहा है। पश्चिम की राजनीतिक, वैचारिक और सैन्य आक्रामकता के शिकार के रूप में रूस के पुतिन के चित्रण ने सोशल मीडिया पर कई लोगों के साथ गहराई से प्रतिध्वनित किया है। इसलिए वैचारिक रूप से चीनी कम्युनिस्ट पार्टी रूस को अमेरिका का समर्थन करने के रूप में देखती है।
जिससे उनके लिए पीछे हटना मुश्किल हो जाता है। केवल एक चीज़ है जो उन्हें बना सकती है। ब्रेक के बाद और अधिक वापसी पर स्वागत है। पिछले महीने ओलंपिक से पहले चीनी नेता शी जिनपिंग ने व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात की थी और आइसक्रीम या पेनकेक्स या सॉसेज होने के बजाय उन्होंने एक संयुक्त बयान जारी करके अपनी दोस्ती का जश्न मनाया। यह कहते हुए कि उनकी दोस्ती की कोई सीमा नहीं है और सहयोग के निषिद्ध क्षेत्र नहीं है। उन्होंने अपने आर्थिक संबंधों को भी मज़बूत किया। चीन ने रूस से तेल, कोयला और गेहूँ खरीदने के लिए सहमति व्यक्त की। वैसे भी किसी को पैरालिंपिक की परवाह नहीं है। यह सुनिश्चित करने का कोई तरीका नहीं है कि चीन वास्तव में रूस से अपने आक्रमण के बारे में चिंतित है या नहीं। याद रखें, चीनी कम्युनिस्ट पार्टी इसे अमेरिका के खिलाफ रूस के रूप में देखती है और अमेरिका उनका दुश्मन है। इसका मतलब है कि अब तक मुझे पश्चिम के खिलाफ उनके समर्थन में कोई दरार नहीं दिख रही है। एक चीज़ जो बदल सकती है वह है आर्थिक प्रतिबंध। ऐसे संकेत हैं कि चीन के कुछ सरकारी बैंक रूस का समर्थन करने के लिए स्वीकृत होने से बचने की कोशिश कर रहे हैं। बेशक, चीन और रूस कुछ प्रतिबंधों के लिए तैयार थे, लेकिन वे शायद अमेरिका और यूरोप से इतनी जल्दी और कठोर प्रतिबंध लगाने की उम्मीद नहीं कर रहे थे। और जबकि शी व्यक्तिगत रूप से एक मित्र के रूप में और वैचारिक रूप से एक अमेरिकी विरोधी सहयोगी के रूप में पुतिन का समर्थन कर सकते हैं, यह बदल सकता है यदि प्रतिबंधों से चीनी अर्थव्यवस्था को अस्थिर करने की धमकी मिलती है। आखिरकार शी जिनपिंग को एक अच्छी अर्थव्यवस्था की ज़रूरत है ताकि वह इस साल के अंत में जीवन भर के लिए प्रेसिडेंट बन सके। और अगर उसे ऐसा करने के लिए अपने बीएफएफ को अलविदा कहना है तो वह एक बलिदान है जो वह करने को तैयार है। और अब मेरे लिए चाइना अनसेंसर्ड सेंट आर्मी के एक सदस्य के एक प्रश्न का उत्तर देने का समय है, जो शो का एक प्रशंसक है जो क्राउड फंडिंग वेबसाइट या विशेष सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म लोकल्स पर हमारा समर्थन करता है। स्थानीय लोगों से पूछता है, क्या हम कभी रूस को बिना सेंसर करवाएँगे? मैं केवल हाल के सांसारिक मामलों के कारण पूछता हूँ। बिना रिलीफ हम इस साल कई नए शो लॉन्च करने की योजना बना रहे हैं, लेकिन रूस अनसेंसर्ड उनमें से एक नहीं है। इससे पहले कि आप बहुत निराश हो, मैं कहूँगा कि आपने इस कड़ी में कुछ रूस बिना सेंसर किया है, और हम चीन के बिना सेंसर के बारे में अधिक बात करेंगे कि यूक्रेन पर रूस के आक्रमण ने चीन को कैसे प्रभावित किया। और यदि आप और भी अधिक चाहते हैं तो हम अभी अपने दूसरे चैनल अमेरिका अनकवर्ड पर रूस को बहुत कुछ कवर कर रहे हैं। हाँ, हमारे पास एक और शो है जहाँ हम अमेरिका के सामान को भी कवर करते हैं। इसमें रूस का यूक्रेन पर आक्रमण भी शामिल है, क्योंकि यह सब अमेरिका की गलती है, रूस के अनुसार। और चीन, आपके प्रश्न के लिए धन्यवाद, बिना रिलीफ।
और स्थानीय लोगों पर बिना सेंसर किए चीन का समर्थन करने के लिए। यदि आप स्थानीय लोगों पर हमसे नहीं जुड़े हैं तो इसे देखें। स्थानीय लोग एक मुक्त भाषण सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, जहां चीनी कम्युनिस्ट पार्टी को उजागर करने के लिए हमें कभी भी सेंसर नहीं किया जाएगा। इसमें शामिल होना मुफ्त है, लेकिन अगर आप हमारे मासिक समर्थकों में से एक बन जाते हैं तो आपको और भी फायदे मिलते हैं, जैसे मुझसे और टीम के बाकी सदस्यों के साथ चैट करने में सक्षम होना और अपने सवालों के जवाब यहाँ शो में प्राप्त करना। साथ ही हम अपने स्थानीय केवल लाइव स्ट्रीम जैसी विशेष सामग्री करते हैं। तार फिर मैं क्रिस चैपल हूँ। चाइना अनसेंसर्ड के इस एपिसोड को देखने के लिए धन्यवाद।